हेलो एवरीवन, Raman's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करनी हूँ रोड साइड दाबेली की रेसिपी। इससे पहले हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि जो मेरे लेटेस्ट अपडेट हैं आप तक पहुँच सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं रेसिपी की ओर। सबसे पहले हम जो दाबेली का मसाला होता है वो तैयार कर लेते हैं। मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही हमारा तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा डालूँगी। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद मैं इसमें, ये देखिए, मैं इसमें फल्ली के दाने डाल रही हूँ। इसे मैंने पहले अच्छे से सेक लिया था और इसके छिलके निकाल दिए थे। फल्ली के दानों को अच्छी तरह से सेकने के बाद मैं इसमें एक बारीक कटा प्याज डाल रही हूँ। देखिए, प्याज भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड करता है। देखिए, इसे मिक्स कर लेते हैं। प्याज को थोड़ा सा पिंकिश होने देंगे। जैसे ही हमारे प्याज थोड़े से पिंकिश हो जाएँगे उसके बाद मैं इसमें आलू डालूँगी, उबले हुए आलू। चार आलू उब मैंने उबाल लिए थे और इसको मैश कर लिया था। देखिए, जो आलू है इसे डाल देती हूँ मैं। देखिए, आलू मैंने डाल दिया है। अब इसे हम अच्छी तरीके से जो हमारे फली के दाने हैं, प्याज हैं, जीरा राई है, उसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो प्याज और फली के दाने वो अच्छी तरीके से आलू में पूरी तरीके से मिक्स हो जाएं। देखिए, इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें सारे मसाले डालूंगी। एकदम घर के आसान मसाले डाल रही हूँ जो इजीली अवेलेबल होते हैं। एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ज़रा सी हल्दी और एक चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही मैं एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, इस तरीके से इसको लो फ्लेम पर कर देना है हमको गैस को, और अच्छे से सारे मसाले जो हैं इसको मिक्स कर देना है। इन सारे मसालों को मिक्स करने के बाद मैं इसे एक बार चेक कर लूँगी। देखिए, ये सारे मसाले जो हैं इसे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। एक वैसे तो हमारी ये जो स्टफिंग है, जो ये मसाला है आलू का तैयार है, लेकिन इसको एक बार हम चम्मच से थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं। देखिए, ध्यान से इसको ठंडा करके टेस्ट कर लें। मुझे हल्का सा नमक और मिर्ची कम लग रही है, इसमें ज़रा सा नमक मिर्ची और डाल रही हूँ। देखिए, इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये जो हमारी स्टफिंग है एकदम बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम मैं ऑफ कर देती हूँ। और ये जो हमारी स्टफिंग है, देखिए इसे एक बार मैंने मिक्स कर लिया है। जो स्टफिंग है रेडी है, इसे ठंडा होने देते हैं। देखिए, दो मैंने फ्रेश ब्रेड के बॉन लिए हैं। देखिए, इजीली मार्केट से मिल जाते हैं।
देखिए, इसको मैं सेंटर में से कट कर देती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट है, इसलिए टूट रहा है। ध्यान से एकदम कट करें और आपको ध्यान रखना है कि इसको आधा ही कट करना है। देखिए, इस तरीके से इसको कट कर लें। देखिए, इस तरीके से मैंने आधा ही कट करा है। अब ये जो आलू की स्टफिंग मैं इसके अंदर पूरी फिल कर देती हूँ। देखिए, जो मसाला है इसको पूरा अच्छी तरीके से मैं हाथ से ही मसाला जो है वो लगा रही हूँ। आप चाहें तो चम्मच का भी इस्तेमाल या स्पून का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, जो बन है रेडी हो गया है। एक और बन ले लेते हैं। इसको भी अच्छे तरीके से इस तरीके से हाथ रखकर सेंटर में से कट कर लेते हैं। आपको ध्यान रखना है प्रॉपर कट हो। देखिए, ये भी कट हो चुका है। अब जो मसाला है इसमें भी पूरे अच्छे तरीके से फिल कर देते हैं। देखिए, इतने चार आलू में कम से कम पाँच पाँच से छः बन बनकर तैयार हो जाते हैं। दो मैंने आपको दिखाई दिए हैं। देखिए, इस तरीके से पूरे जो आलू है वो फिल कर लेते हैं। अब ये जो हमारे बन है इसको हम सेक लेते हैं। पैन मैंने हीट कर लिया है। इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच तेल। देखिए, तेल को इस तरीके से फैला लेते हैं। अब मैं इसमें ये जो हमारा बन तैयार किया हुआ है इसे रख दे रही हूँ। इसे अच्छी तरीके से सेक लेंगे दोनों साइड से। आपको ध्यान रखना है कि बन को, जो ब्रेड का बन है इसको तब तक सेकना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। देखिए, इसमें मैं थोड़ा सा और तेल लगा रही हूँ, ऊपर भी हल्का सा ऑयल लगा दिया है मैंने। अब इसे हम टर्न कर लेते हैं। देखिए, इसे इस तरीके से हम प्रेस करके इस तरीके से दबा के दोनों साइड से अच्छे तरीके से सेकेंगे। देखिए, इसे फिर से टर्न कर लेती हूँ। देखिए, इस तरीके से इसको दबाते जाएं और अच्छे तरीके से सेकते जाएं। जितना अच्छा ये बर्न सेकेगा उतना क्रिस्पी और टेस्टी फ्लेवर जो हमारी ब्रेड है वो देगी। देखिए, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ चुका है, कितना अच्छी तरीके से हमारा जो बर्न है वो सिक चुका है। देखिए, इसको फिर से टर्न कर ले आते हैं। आप देख सकते हैं दूसरे साइड से भी कितनी अच्छी तरीके से सिक चुका है। देखिए, अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। इसी तरीके से दूसरा बर्न भी है वो भी मैं सेक लूँगी। देखिए, बर्न पूरा सिक गया है। जो दूसरा बर्न है वो भी मैंने सेक लिया है। आप देख सकते हैं, इसे भी निकाल लेते हैं। इस तरीके से आप जितने बर्न चाहें उतने सेक सकते हैं। देखिए, बर्न मैं निकाल लेती हूँ यहाँ पर। अब हम जो इसके ऊपर हम लगाएंगे वो तैयार कर लेते हैं। देखिए, अब ये जो हमारी दाबेली है इस पर मैं टमाटर की चटनी लगा रही हूँ, रेड टमा-, टमाटो सॉस लगा रही हूँ। देखिए, इस तरीके से टमाटो सॉस अच्छी तरीके से पतली सी कोटिंग लगा लें। आप चाहें, अगर आपको गाढ़ी कोटिंग पसंद है थोड़ा तो डबल लेयर लगा सकते हैं। देखिए, मेरे को हरी चटनी ज़्यादा अच्छी लगती है इसमें, इसलिए मैं थोड़ी ज़्यादा कोटिंग कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं, आपको लग रहा है कि हरी चटनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, बहुत थिक है तो आप उसमें पानी ऐड कर सकते हैं चटनी में। देखिए, मैंने प्याज भी डाल दिए हैं, प्याज भी बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं। अब ये सबसे मेन इंग्रेडिएंट है फीकी बारीक सेव। ये ईज़िली कोई भी बेकरी में अवेलेबल हो जाती है, आप कोई भी बेकरी से ले सकते हैं। देखिए, इसके बाद मैं इसमें ज़रा सा पिंच ऑफ चाट मसाला डाल रही हूँ, साथ ही मैं ज़रा सी लाल मिर्ची डाल रही हूँ और ज़रा सा नमक डाल रही हूँ। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे डालें। देखिए, साथ ही इसे और अच्छा टेस्ट देने के लिए, फ्लेवर देने के लिए धनिया पत्ता से गार्निश कर देते हैं। और ये जो हमारी टेस्टी, इजी और क्विक रेसिपी है, जो हमारी दाबेली है, तैयार है खाने के लिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आप चाहें तो मेरे को फेसबुक और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं।